कैलकुलेट गेन और प्रॉफिट। चलिए यहां पे आपको गेन और प्रॉफिट कैसे निकालना है, क्योंकि सेल्स जो कर रखा है उसका भी रेट गिवन है। कौन सा मेथड है? इसने लीफो से भी बोला, फीफो से भी बोला, और बोलता है कि यूजिंग ईच ऑल्टरनेटिव और वेटेड से भी बोला है। तो मैं इसको एक से करके दिखा देता हूं। अब बताइए लीफो से करके दिखाऊं या फीफो से या वेटेड से? आप जो भी बोलेंगे मैं उससे कर दूंगा। फिर आपने करना क्या है सर? फिर आपने कुछ नहीं करना, फिर आपने सिर्फ और सिर्फ उसको उसी के अकॉर्डिंग करते जाना है। आ जाइए, थोड़ा सा काम आसान हो जाता है, फॉर्मेट बनाने नहीं पड़ते इसमें। ठीक है सर, ये टोटल है, ये क्वांटिटी है, ये रेट है, ये टोटल है। तो बताएं आप किससे किया जाए, आप बताइए फटाफट। वेटेड, लीफो, फीफो, वेटेड से। चलो मैं वेटेड से कर देता हूं, आपने बोला वेटेड से तो मैं वेटेड से कर देता हूं, ठीक है। और बाकी के आप कर लोगे लीफो और फीफो। सबसे पहले हमें गिवन है कि हमने बॉट किया है बारह हजार, कितने का? बीस रुपए का। कब खरीदा है मैंने? सितंबर वन को, एक नौ को मैंने परचेज किया है सर, परचेज किया है। कितने का परचेज किया है सर और कितने यूनिट? बारह सौ यूनिट। कितने वाला? बीस वाला। तो कितने हो गए? चौबीस हजार। सर ये आ गया हमारा बारह सौ बीस वाला, यानी चौबीस हजार, ठीक है। फिर हमने खरीद लिया चार सौ यूनिट चौबीस वाला। कब खरीदा सर? दस नौ को। कितने परचेज किए? चार सौ। कितने वाले? चौबीस वाले। तो कितने हो गए? नौ हजार छह सौ। अब टोटल कैसे करेंगे एवरेज में? ये बारह सौ और ये चार सौ कितने हो जाएंगे?
सोलह सौ। अब ये सोलह सौ जो हो गए, अब इसका रेट टोटल कर देंगे, कैसे करेंगे टोटल? चौबीस हजार प्लस छियानवे सौ यानी तैंतीस हजार छह सौ। अब कुछ बच्चे पूछ सोच सकते हैं सर ये कैसे आ रहा है, तो एक इसको मैं इसके साथ ऐड कर रहा हूं, ठीक है, इसके साथ मैं ऐड कर रहा हूं। अब रेट निकलेगा सोलह सौ, ये आ गया इक्कीस रुपए, एग्जैक्ट ठीक ठाक रेट आ गया इक्कीस रुपए। फिर आगे कहता है कि बारह सौ यूनिट बेच दिए, लेकिन मजे की बात इसमें कितने रुपए में बेचा ये भी कह रखा है। और पिछले सवाल में देखोगे कितने का बेचा ये नहीं कहता, सिर्फ बोलता इतने बेच दिए। तो यहाँ पे जितने का बेचा है वो नहीं लिखना आपने, आपने इशू जितने पे कर रखा है, जो कॉस्ट आया वो बेचने का लास्ट में टोटल करेंगे। तो सर आपने कितने यूनिट इशू कर दिए? चार सौ। कब कर दिए चार सौ सर? बारह तारीख को। तो बारह नौ को इशू कितने, ये तो नहीं रहेगा, चार सौ। किस रेट का? इक्कीस रुपए। इक्कीस का बेचना है, तीस का मत बेच देना। तो एटी फोर हंड्रेड, ठीक है, समझ में आ रहा है? यानी हमें इशू तो प्राइस चाहिए ही नहीं, वो सिर्फ प्रॉफिट निकालने के लिए प्राइस चाहिए होगा। बचे कितने हमारे पास? सोलह सौ, चार सौ चले ही गए, तो बारह सौ बचे इक्कीस वाले, तो बारह सौ पच्चीस दो सौ, ठीक है। आगे चलो, सितंबर के बाद हमारा आ जाता है चौदह सितंबर को हमने फिर खरीद लिया छह सौ। चौदह सितंबर को हमने परचेज कर लिया, कितने कर लिए? छह सौ। कितने रुपए का? तीस रुपए का, तो यानी अठारह हजार। अब हो गए बारह और छह अठारह सौ, और अठारह और पच्चीस दो सौ, अठारह हजार प्लस पच्चीस दो सौ, ये हो गया तिरतालीस दो सौ। रेट आ गया डिवाइडेड बाय अठारह सौ, चौबीस रुपए का रेट आ गया, ठीक है। इसके बाद फिर सोलह तारीख को इशू कर दिए आठ सौ। सोलह तारीख को हमने इशू कर दिए, कितने कर दिए हमने? आठ सौ। किस रेट के जाएंगे? चौबीस इंटू में आठ सौ। क्वेश्चन वाला रेट हम नहीं लेंगे, ठीक है। इसके बाद अठारह में से आठ सौ चले गए तो हजार इंटू चौबीस यानी चौबीस हजार, ठीक है। चलिए फिर खरीद लिया बीस सितंबर को छह सौ, तो बीस सितंबर को हमने खरीद लिए परचेज कितने सर? छह सौ। किस भाव के खरीदे हमने? चालीस, तो छह चौके चौबीस हजार। अब देखा जाए तो हमारा कितने बन गए? हजार और छह, सोलह सौ। रेट कितना आ गया? ये अड़तालीस हजार का हो गया, तो अड़तालीस हजार डिवाइडेड बाय सोलह सौ, रेट निकल के आया तीस रुपए का।
फिर हमने 25 तारीख को बेच दिए 700 यूनिट, 25 तारीख को हमने बेच दिए यानी इशू कर दिए, कितने हमने बेच दिए? 700। किस रेट के बिकेंगे? 30। कितने के बिकेंगे? 21,000। बचे कितने? 1100। किस रेट के? 30। तो कितने आ जाएंगे? 33,000। ये तो हो गया। तो पहला पॉइंट आप बताइए हमें alternative gross profit during the September. तो सबसे पहले हमें cost of goods, gross profit क्या होता है? Gross profit is equal to sales minus में सीओजीएस यानी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। ये आप बहुत पहले से सीखते आए, 11वीं में भी सीखा है आपने, 12वीं में भी कई बार रेशो वाले चैप्टर के अंदर किया होगा, ठीक है। तो ये होता है। सर सेल्स कैसे आएगा? चलिए सेल्स लिख लेते हैं। सर सेल्स हमने किया कितने? 400 यूनिट। सर इस 400 यूनिट को जो सवाल कहता है बेचने को 30 रुपए से, फिर सेल्स किया हमने 800, जो सवाल कहता है बेचने को 40 के हिसाब से, फिर सेल्स कितने किए हमने 700, सवाल कहता है बेचने को 50 के हिसाब से, तो टोटल सेलिंग वैल्यू आ जाएगी। तो टोटल सेलिंग वैल्यू कैसे आ जाएगी? 400 इंटू में 30, 12,000, 32,000 और 35,000। तो टोटल सेल आ गया 12,000, 32,000, 35,000, 79,000। और कॉस्ट कैसे निकालते हैं? इसका टोटल करके। तो कॉस्ट कैसे आ जाएगा सर? 8400, उन्नीस दो सौ, इक्कीस हजार। कॉस्ट आ गया सर 48,600। तो क्या हमें सेल भी पता चल गया, हमें कॉस्ट भी पता चल गया, क्या प्रॉफिट नहीं निकाल पाएंगे? निकल जाएगा। तो सिंपल सी बात है, प्रॉफिट निकलेगा हमारा, प्रॉफिट निकलेगा हमारा 79 माइनस में अड़तालीस छह सौ माइनस में ये आ गया तीस चार सौ का, तीस चार सौ का, चेक कर लीजिए आप, ठीक है, क्लियर है। मैंने किस मेथड से कर दिया आपका? मैंने वेटेड मेथड से कर दिया है। वेटेड के बाद आपने फीफो से ऐसे ही करना है, लीफो से ऐसे ही करना है, हो जाएगा ये भी। चलिए 6 है periodic inventory system, FIFO से भी, लीफो से भी, वेटेड से भी, ये होमवर्क में दिया जाएगा आपको। होमवर्क क्यों दिया सर होमवर्क में? आपको पता ही अभी हमने किया है, तो एक क्वेश्चन होमवर्क में दे देंगे, ज्यादा सवाल है नहीं इसके अंदर। Last in first out basis और वेटेड एवरेज कैलकुलेट। अब जब कभी भी आपको बोला ना जाए कि कौन सा मेथड है, तो आप हमेशा perpetual inventory system फॉलो करोगे, ठीक है। कुछ भी नहीं बोला जाए, जैसे इस सवाल में मेरे हिसाब से कहीं बोला नहीं गया, तो हम कौन सा मेथड फॉलो करें? परपेचुअल। तो ये भी क्या रहेगा आपका, हाँ ये भी क्या रहेगा आपका होमवर्क। आठवां क्वेश्चन, ये मैं कराऊंगा, इसको नहीं करना, ये मैं कराऊंगा। नोवा क्वेश्चन सर, ये भी रहेगा आपका होमवर्क। अभी काफी सारे होमवर्क मिल जाएंगे इसमें। दसवां क्वेश्चन सर, ये भी रहेगा आपका होमवर्क। बहुत आसान चैप्टर है ये। ये भी सर क्या रहने वाला है, होमवर्क। सर ये भी, चलिए ये मैं बता दूंगा। इसमें थोड़ा सा बैलेंस शीट वगैरह दे दिया, सेल्स दे दिया, जनरल कॉस्ट दे दिया, प्रॉफिट दे दिया, पूछता है FIFO method, weighted average method से वैल्यूएशन निकालना है, ये मैं बता दूंगा। बारह, दो क्वेश्चन हो गए मेरे बताने वाले। ये भी क्या रहेगा आपका होमवर्क फीफो के हिसाब से। सर ये भी क्या रहेगा आपका, हाँ कैरिज इनवर्ड, ये मैं करा दूंगा, इसको रहने देंगे, जो मैं कराऊंगा कुछ कॉन्सेप्ट बता के मैं करा दूंगा। ये भी मैं कराऊंगा। इसके अंदर क्या आ गया हमारा, इशू रिटर्न आ गया, इशू रिटर्न आ गया। ये क्या रहेगा सर, होमवर्क। मैं पहले एक बार होमवर्क के चेक कर लूं, एक मिनट आते हैं। ये भी रहेगा होमवर्क, आज होमवर्क ही होमवर्क है आपके लिए। ये भी होमवर्क सर, ये भी होमवर्क, ये मैं कराऊंगा। इसमें नॉर्मल लॉस आ गया, ठीक है, ये मैं कराऊंगा। आप भी नोट करते जाएं, ऑनर्स प्रोग्राम में बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, अलग नहीं होगा। ये भी होमवर्क। चलिए आप बताएं कौन सा पूछ रहे हो। डैमेज स्टॉक कहाँ दे रखा है? अच्छा रिटर्न है, इसमें रिटर्न है, ये भी रहने दीजिए, रहने दीजिए, ये हो जाएगा। क्या ये सारे क्वेश्चन आप होमवर्क में कर लेंगे? हो जाएगा, टिक कर लीजिए। जितने बच्चे लाइव हैं वो भी टिक कर लें। कृष्णा, आदेश, पवन, जिया, जितने भी बच्चे हैं लाइव में वो सभी कर लें इसे नोट होमवर्क में।